हेलो फ्रेंड्स मैं हूं स्रेय अस्तिर पाठी और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप कैसे एक साथ मल्टिपल इस्क्रीन या फिर मल्टिपल डेस्क्टॉप आप यूज़ कर सकते हैं अपने सिस्टम भी तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसके ल वी 2.0 दोस्तों यह वर्जन है तो जैसे ही हम वी 2.0 जैसे ही सर्च करते हैं तो जो पहला ऑप्शन या पहला लिंक जो आपको मिलेगा टेगने.microsoft.com उस पर आप क्लिक कर देंगे जैसे ही आप क्लिक करेंगा वहां पर आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा तोस्त आपन यह पर आप देख सकते हैं और यह नंबर जो नंबर आप यूस करना चाहते हैं अपने जो शुन को करने के रिए तो यह इहां पर देख सकते हैं आप अपने चारों डेस्क्टॉप पे कुछ भी रख सकते हैं और फिर जो जिस डेस्क्टॉप पे आपको जाना है तो इस सॉफ्ट्वेर को हम डाउनलोड कर लेते हैं यह जी फाइल में डाउनलोड हो तो आप यहां से एक्स्ट्रेक्ट कर ले या फिर जहां भी आप आपका डेस्क्टॉप आचुगा है फिर यह जैसे हम इस अप्लिकेशन को इस्टॉल करते हैं यहां पर पहले एग्री आप इसके टर्मेंड कंडिशन को पड़ सकते हैं इसलिए और फिर यह देखिए यहां पर यह आपको इन्फॉर्मेशन दी जारी कि आप कैसे स्विच कर सकते ह करना है जैसे कि अगर आप चाहते कि यह आपके डिस्क्टॉप पर सौट कट बन जाए तो फिर उसके वाद जैसे ही आप OK करेंगे तो यह देखिए यह आपके सिस्टम में इंस्ट्रॉल हो चुगा है आप इसे अब यूज करने के लिए दिखिए आप क्या करना पड़ेग तो आप जो भी अगर आप डिफरेंट डिफरेंट मल्टी टास्किंग कर रहे हैं मल्टी टास्ट मेंस की बहुत सारे काम कर रहे हैं एक स्क्रीन पर अगर अपना इंटरनेट चला रहे हैं दूसरे पर VLC चला रहे हैं तो आप इसली कर सकते हैं और उसे स्विच इसली कर सकत प्राइतल जैन करूडına जया है